नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, भारत चीन तनाव के बीच भारतीय सेना ने यह स्पष्ट कर दिया है कि वह सड़क का निर्माण नहीं रोकेगी। चाहे तनाव कितना भी बढ़े, भारत भी इसके लिए तैयार है, लेकिन भारत अपनी सीमा में किसी भी निर्माण को नहीं रोकेगी। दोस्तों, चीन इस बात से घबरा रहा है कि भारत जो दाशमुख से श्लोक होते हुए और दौलत बेग तक जो रोड बना रहा है, उसकी वजह से भारत की सीधी एक्सेस जो है वो काराकोरम हाईवे तक हो जाएगी। भारत वहाँ पर दुनिया की सबसे ऊँची हवाई पट्टी भी बना रहा है, जिसकी वजह से भारत वहाँ पर सी एक सौ तीस जैसे जंबो जेट विमान को लैंड करा सकेगा और वहाँ पर हाथों हाथ बहुत बड़ी संख्या में राहत सामग्री पहुँचाई जा सकेगी। इसकी वजह से भी चीन घबरा रहा है कि आने वाला समय में अगर भारत इसी प्रकार से एग्रेसिव रहा तो वो गिलगित बाल्टिस्तान को भी ले सकता है, जिसकी वजह से चीन का पाकिस्तान के बीच संपर्क हमेशा के लिए ख़त्म हो सकता है। दोस्तों, ध्यान रखना चाहिए कि आ, कुछ दिनों से इस प्रकार की फेक न्यूज़ फैलाई जा रही थी कि चीन के 5000 जवान भारतीय सीमा में घुस चुके हैं और ये फेक न्यूज़ अब पता चल रहा है कि वो जो 5000 जो जवान है चीन के, वो उन्हीं की साइड में है और ये पुष्टि की है इंडिया टुडे के रिपोर्टर शिव अरूर ने। दोस्तों, हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि भारत की मीडिया में बैठे हुए कई न्यूज़ चैनल्स भारत के Indian army के मनोबल गिराने वाली खबरें भी प्रसारित कर रहे हैं, जिससे भारतीय लोगों का मनोबल गिरे। जिस प्रकार से जैसे एनडीटीवी ने ये फेक खबर आज से तीन दिन पहले चलाई कि एक कुछ भारतीय जवानों को चीनी जवानों ने डिटेन कर लिया गया है और उनके हथियार भी छीन लिए गए हैं। दोस्तों, ये बाद में Indian army ने खुद ने ये रिपोर्ट डिनाइल करी और बोला कि ये एक फेक न्यूज़ है, लेकिन चूंकि एनडीटीवी ने दी थी ये, इस वजह से पाकिस्तान वालों ने इसे उठाया और वहाँ जाके भारतीय सेना के बारे में ये अफवाह फैलाना शुरू करा कि भारतीय सेनाओं को के जवानों को चीनी सेना ने गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि ये फेक न्यूज़ थी। दोस्तों, इस इस चीज़ की भी जांच होनी चाहिए कि इस भारत चीन के जो तनाव चल रहा है, इसमें भारत का मनोबल गिराने वाली कौन-कौन सी न्यूज़ एजेंसियां भारत विरोधी कार्य कर रही है। दूसरी बात यह है दोस्तों कि चीन जो है, जब उसको डोकलाम में शर्मनाक रूप से अपमानित होना पड़ा, दो महीने के स्टैंड ऑफ के बाद जब चीन पूरी तरह से अपमानित होकर पीछे हटा, उस वक्त उनके एक आर्मी जनरल ने कहा था कि इंडिया ह्यूमिलेटेड अस, यानी कि इंडिया ने हमें अपमानित कर दिया, हमें जलील कर दिया। क्योंकि पिछले सत्तर साल में हमेशा ये होता आया था कि भारत ही यह चिल्लाता था कि अरे चीन अंदर घुस आया है, चीन अंदर घुस आया है, लेकिन सत्तर साल के इतिहास में पहली बार चीन चिल्ला रहा था। लगातार दो महीने तक वो चिल्लाया कि अरे भारत अंदर घुस आया है, भारत अंदर घुस आया है। और इस प्रकार से वो पहला प्रयास था कि भारत अब चीन द्वारा किए गए हर एग्रेशन का, हर बुली का जवाब सख्ती से ही देगा। दोस्तों, इस वक्त जो LAC पे जो तनाव बना हुआ वहाँ पर भारत ने भी लगभग अपने सैनिकों की संख्या बढ़ा दी है। दोस्तों, चाहे जो हो जाए, चीन भारत के साथ युद्ध का खतरा मोल नहीं लेगा, क्योंकि साउथ चाइना सी में वो भी बुरी तरह से घिरा हुआ है। वहाँ पर अमेरिका ने अपने तीन चार एयरक्राफ्ट जंगी बेड़े उतारे हुए हैं। जापान इस वक्त आक्रामक मूड में है और साउथ ईस्ट एशिया के जो छोटे देश हैं जिनको चाइना हमेशा बुली करता आया है, वो भी अब चीन का बहिष्कार करने लग गए हैं। आपको पता ही है कि चीन में से कई कंपनियाँ जो है वो साउथ ईस्ट एशिया की और भारत का रुख कर चुकी है। इस वजह से भी चीन पूरी तरह से दबाव में, भारत के ऊपर प्रेशर बनाने के लिए कि भाई भारत, क्योंकि जैसे ही बड़े-बड़े देश, बड़े-बड़े यूरोपियन देश और अमेरिका वगैरह जैसे ही इस पेंडेमिक से निकलेंगे, तो इसमें कोई शक नहीं कि चीन की वो चीन को इसके मामले में जिम्मेदार ठहराते हुए चीन के ऊपर कार्रवाई करने वाले हैं, यानी कि चीन का बैंड बजना अब तय है। तो इसी प्रकार से वो भारत के ऊपर प्रेशर बनाने के लिए कि भारत आने वाले समय में अमेरिका और यूरोपियन यूनियन का हिस्सा ना बने, उनके साथ जो चीन के खिलाफ जो कैंपेन होने वाली है उसका हिस्सा ना बने, इस वजह से भारत के ऊपर प्रेशर बनाने के लिए वो अपनी फ़ौजें यहाँ लेके आया है। दोस्तों, भारत ने भी अपनी बराबर की फ़ौजें वहाँ पर कर दी है। दोस्तों, ध्यान रखना चाहिए कि भारत भी चौथे नंबर की ताकतवर सेना है। लड़ाई अगर दोनों में होती है तो या तो दोनों का ही सूपड़ा साफ होगा या दोनों ही ख़त्म होंगे, एक कोई भी एक पारी जीत नहीं पाएगी। चीन भी ये अच्छी तरह से जानता, अगर चीन को हराना ही होता, भारत के ऊपर हमला ही करना होता, तो डोकलाम जैसे इंसिडेंट पे वो कर चुका होता। जब जब वो आपको खुद को पता है कि उस वक्त जब डोकलाम हुआ था तो उनके जो आर्मी के मेजर था, एक जो उनका आर्मी का चीफ था, उसने भारत को यह धमकी दी थी कि भारत किसी मुगालते में ना रहे और हिमालय के पर्वत को हिलाना तो बहुत आसान है, लेकिन पीएलए को हिलाना आसान नहीं है, पीएलए को हिलाना नामुमकिन है। और उस वक्त दोस्तों आपको ध्यान होगा कि उस वक्त पीएलए की नब्बेवीं वर्षगांठ थी, नब्बेवीं एनिवर्सरी थी 2017 में। तब आपको पता है कि इनर मंगोलिया में एक बहुत बड़ा कार्यक्रम हुआ था चीनी फ़ौज का, जिसमें बड़े-बड़े हथियार दिखाए गए थे, बड़ी-बड़ी डोंगफेंग मिसाइलें दिखाई गई थी। और उस वक्त शी जिनपिंग ने कहा था कि चीनी सेना घुसपैठियों को बाहर निकालने में पूरी तरह से सक्षम है, बिना भारत का नाम लिए उन्हें उन्होंने भारत को घुसपैठिया कहा था। तो भारत ने बस भारत ने कुछ भी आक्रामक बयान नहीं दिया था, बस अपनी पोजीशन पे खड़ा रहा कि भाई चीनी सेना को इस भूटान वाले भूटान वाले एरिया से पीछे जाना ही पड़ेगा। तो दोस्तों चीन, आपको ध्यान रखना चाहिए, चीन ने पिछले सत्तर साल में कोई बहुत बड़ा युद्ध ना किससे किया है ना कर सकता है। चीन केवल हवा दिखा के ही लोगों को डराता है, लोगों को भयभीत करता है। पिछले दो तीन महीने में वियतनाम के साथ भी एक इंसिडेंट हुआ था, जिसमें उसने वियतनाम वियतनाम की एक नौसेना की बोट को बुली करने का प्रयास किया था, लेकिन उस वियतनाम ने पलट के जो चीनी सेना है उससे जा टकराई थी उसने बोट। तो दोस्तों ये बुली अब चीन ज़्यादा नहीं कर सकता, इसके सामने हमें बस खड़े रहना है। चीन को सबसे बड़ा डर इस बात से लगता है कि कहीं भारत आक्रामक होकर उसका अक्साई चीन भी ना ले ले। चीन दोस्तों अभी भी इस भय में होता है कि ये तिब्बत को भले ही भारत इस वक्त चीन का हिस्सा मान सकता हो, लेकिन अगर भारत धीरे धीरे ताकत बढ़ाता है, धीरे धीरे चीन के बराबर ताकतवर हो सकता है, तो कल से वो तिब्बत पे भी क्लेम कर सकता है।
इसी वजह से वो सिर्फ और सिर्फ भारत के ऊपर एक साइकोलॉजिकल वॉर के तहत ये प्रेशर बनाने के लिए आया है। भारतीय सेना भी इस वक्त पूरी तरह से जवाब देने को तैयार है। यह पिछली बार की सरकार की तरह नहीं है जिसमें 2013 में वो भारत की सेना में घुस आया था और उस वक्त ये समझौता हुआ था कि भारत यहाँ पर रोड निर्माण नहीं करेगा और फिर भारत को पीछे हटना पड़ा था और तब जाके चीनी सेना भी वापस अपने से वो सीमा में चली गई थी। इस बार मजबूत नेतृत्व है, भारतीय सेना चीनी सेना का बराबर जवाब देने के लिए तैयार है। और दोस्तों ध्यान रखना चाहिए हमें उन लोगों की जो फेक न्यूज़ एजेंसी है उनके ऊपर भी आने वाले समय में कार्रवाई करनी चाहिए जिन्होंने भारतीय सेना के मनोबल डुबोने का काम किया, मनोबल गिराने का काम किया। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।